दोस्तों, कनाडा और भारत के बिगड़ते रिश्तों के चलते अब कहीं ना कहीं इसका असर जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी देखने को मिलने लगा है। जैसे कि हमने देखा कि कनाडा से बिगड़ते रिश्तों को लेकर जहां पर ये आरोप प्रत्यारोप भारत और कनाडा के बीच में चल रहे हैं, जिसको लेकर ये कहा गया कि खालिस्तानी समर्थक का, का सपोर्ट कहीं ना कहीं ट्रूडो भी करते हुए नजर आ रहे, जो कि कनाडा के प्रधानमंत्री हैं। इसको लेकर वहां पर प्रशासनिक कार्रवाई की गई और ये इल्जाम भारत पर लगाया गया कि कहीं ना कहीं उनका जो एक खालिस्तानी नेता है निज्जर, उसको लेकर उसकी हत्या के बाद कहीं ना कहीं उसका संदेह भारत पर जताते हुए वहां के डिप्लोमेट को निष्कासित किया। खबर हमने आपको बताई। इसके बाद भारत ने भी प्रशासनिक कार्रवाई करते हुए वहां के जो राजनयिक थे उनको भी निष्कासित कर दिया, उनको देश निकाला दे दिया। जिसके बाद से हमने वहां पर खबर देखी कि कनाडा में एक बार फिर से जो वहाँ पर लोग हिंदू हैं, हिंदू लोग रहते हैं वहाँ पर, उनको लेकर भी कई सारी मांगे उठ रही है कि हिंदुओं को कनाडा से निकाला जाए और उनको भारत भेजा जाए। यानी कि जो रिश्ते निज्जर की हत्या को लेकर बाद में सामने आया मामला, उसके बाद जो बातें तमाम निकल कर आई, उसके बाद में दोनों के रिश्तों के बीच में कहीं ना कहीं खटास देखने को मिल रही है, जिससे कि भारत और कनाडा के बीच में जो है तल्खियां लगातार बढ़ रही है। इसको लेकर ही बीच में एक खबर भी आई जिसमें बाकायदा एक वीडियो भी शेयर किया गया और SOCIAL MEDIA पर ये वीडियो काफी वायरल हुआ, जिसमें बताया गया कि कनाडा में RSS को बैन करने की मांग भी रखी गई। वीडियो के माध्यम से दिखाया दिखाया गया और वीडियो के माध्यम से ये मांग की गई कि RSS को बिल्कुल बैन कर देना चाहिए और जो वहां पर हिंदू समुदाय के लोग रहते हैं उनको भी कनाडा से निकाल देना चाहिए। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस खबर का जो है बेहद असर पड़ा। आपको बता दें कि भारत और कनाडा का जो व्यापार रहा है वो दसवें स्थान पर रहा है और जो ट्रेडिंग है व्यापार मामले में दसवें स्थान पर दोनों आते हैं। कई सारी चीज़ें हैं जो उसको अफेक्ट करती है। अब खबर ये भी आई जहां पे हमने देखा कि लंदन के ब्रिसेस्ट में खबर दोस्तों ये भी आई जहां पर कनाडा में RSS बैन करने के बाद लंदन में एक घटना का वीडियो वायरल हुआ SOCIAL MEDIA पर, जहां पर हमने देखा कि किस तरीके से वहां पर गणेश चतुर्थी के दौरान एक जुलूस निकाला जा रहा था और जुलूस के दौरान ही वहां पर कुछ आपस में वाद विवाद होता है, जिसको लेकर फिर वो मामला सामने आता है। वहां पर ये बताया जाता है कि किस तरीके से वहां पर बिना परमिशन के हिंदू जो समुदाय के लोग हैं वो जुलूस कर रहे थे, जिसके बाद आपस में पुजारी और वहां की पुलिस के बीच में हाथापाई, जिसका वीडियो SOCIAL MEDIA पर खूब वायरल हुआ। लेकिन दोस्तों, अब खबर सामने आ रही है कि अब Australia में भी RSS को बैन करने की मांग उठने लगी है। यानी कि दोस्तों, जिस तरीके से एक के बाद एक घटनाक्रम आगे जा रहा है, जिससे कि कनाडा और भारत के रिश्तों के बीच में तल्खी आए, उसके बाद से इंटरनेशनल लेवल पर किस तरीके से खबरें सुनने को मिल रही है। आपको बता दें कि Australia में पहले भी कई सारे ऐसे मामले हो चुके हैं जहां पर मंदिरों पर खालिस्तानी नारे लिखे जा चुके हैं, भारत विरोधी नारे लिखे जा चुके हैं, जिसमें खालिस्तान का हाथ बताता है, बताया जाता रहा है हमेशा से ही। लेकिन अब जो खबर सामने आई उसमें दिखाया गया है कि जो वो मंदिरों पर वो घटनाएं हुई, जो खालिस्तानी नारे लगाए गए, वहां पर हिंदू विरोधी गतिविधियां की गई, उसके पीछे कहीं ना कहीं हिंदूवादी संगठनों का हाथ ही बताया जा रहा है। पूरी खबर क्या है मैं आपको बताऊंगी और समझाऊंगी कि किस तरीके से आप कनाडा के बाद Australia में भी RSS को बैन करने की मांग कहीं ना कहीं जोरों शोरों पर उठने लगी है।
वाजिद खान एक्स यूजर है जिन्होंने इस खबर को बताया, मैं आपको बताती हूँ। ऑस्ट्रेलिया में कई मंदिरों पर भारत विरोधी चित्र बनाए गए और खालिस्तानी नारे लिखे गए थे। अब ऑस्ट्रेलिया पुलिस ने अपनी रिपोर्ट जारी की है। ये कारनामे कुछ हिंदुत्ववादी संगठनों ने किए जिनका मकसद सामाजिक तनाव पैदा करना था। अब कनाडा के बाद कहीं ऑस्ट्रेलिया में RSS बैन ना हो जाए, क्योंकि इस संगठन का काम दंगे करवाना और समाज में नफरत फैलाना ही है। दोस्तों, कहीं ना कहीं हमने देखा कि कनाडा में RSS को बैन करने की मांग उठी, उसके बाद लंदन के लंदन में हमने देखा कि किस तरीके से जुलूस के नाम पर वहाँ पर गुंडागर्दी, भगवाधारी करते हुए नजर आए। और अब इसके बाद ऑस्ट्रेलिया में जो तमाम मंदिरों की घटनाएं, जहाँ पे मंदिर पर तो जो गतिविधियां की गई, भारत विरोधी नारे लगाए गए, वहाँ पे कुछ कुछ गलत अल्फाज लिखे गए, उसके पीछे भी खालिस्तान का हाथ हमेशा से बताया जाता था। लेकिन अब जो खबर सामने आई उसमें दिखाया जा रहा है कि जो पुलिस ने जाँच की है अपनी, और उस जांच में जो रिपोर्ट सामने आई उस रिपोर्ट में ये साफ तौर पर लिखा दिखाया गया है कि हिंदूवादी संगठनों का ये काम है जिनका मकसद होता है कि उत्पात फैलाना, समाज में दंगों को बढ़ावा देना और गलत गतिविधियां करना। दोस्तों, अपने आप में कई सारे सवाल ही खड़े करता है कि किस तरीके से जो है RSS, जो भारत में जो RSS की गतिविधियां देखी जाती हैं, तमाम जगह दंगे फसाद फैलाने का काम RSS जो है संगठन, RSS के लोग जो है भगवाधारी वो करते नजर आते हैं। और ऐसी तमाम तस्वीरें हमने देखी जहां पर आपको पता चल रहा है कि RSS को लोग जो है किस विचारधारा को लेकर काम करते हैं और इनका मकसद क्या होता है। अब इसी को लेकर ऑस्ट्रेलिया में भी ये खबर बिल्कुल साफ हो चुकी है और ये खबर किसने छापी है मैं आपको ये भी बताऊंगी। डी डब्ल्यू अखबार जो है उसने इस खबर को छापा है, जो कि इंटरनेशनल अखबार है, उसने इस खबर को पूरे विस्तार पूर्वक बताया है। तो मैं आपको बताती हूँ कि आखिरकार किस तरह से मामला सामने आया और किस तरह से रिपोर्ट के जरिए से ये पता चला है कि इस पूरी जो गतिविधियां हैं इन सब के पीछे हिंदुवादी संगठनों का ही हाथ है, जो अपने आप में कई सारे सवाल को भी खड़े करता है और ये बताता है कि अब अब कहीं कनाडा के बाद ऑस्ट्रेलिया में RSS को बैन ना कर दिया जाए, हिंदुवादी जो संगठन है उनको बैन ना कर दिया जाए और वहाँ पे जो हिंदू समुदाय के लोग रहते हैं उनके ऊपर कोई ऐसी दिक्कतें ना आन पाए। ऑस्ट्रेलिया पुलिस को संदेह, हिंदुओं ने किया मंदिर पर हमला। यानी कि ऑस्ट्रेलिया जो पुलिस है उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो पता लगाई है, रिपोर्ट्स के जरिए से जो मामला जानने की कोशिश की उसमें साफ तौर पर पता चल गया है और शक के जो बिना पर है, शक जो है, शक के आधार पर ये कहा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया में जो ये सब गतिविधियां होती रही वो कहीं ना कहीं हिंदुवादी संगठन के का ही उसके पीछे हाथ है। ऑस्ट्रेलिया में जब सिख फॉर जस्टिस ने जनमत संग्रह कराने का ऐलान किया तो उसके ठीक बाद मेलबर्न में एक साथ करके तीन मंदिरों पर ऐसे ही हमले हुए थे। उसके बाद ब्रिस्बेन और सिडनी में भी मंदिरों पर ऐसे ही हमले विरोधी नारे लिखे गए। इनमें जब सिडनी के एक मंदिर पर हमला हुआ तो सिख संगठनों ने आरोप लगाया कि हमले में शान, शामिल व्यक्ति हिंदू संगठनों से जुड़ा हुआ है। तब पुलिस ने एक बार गाड़ी की तस्वीर जारी की थी जिस पर हरियाणा लिखा हुआ था। कुछ सिख संगठनों ने कहा है कि वो गाड़ी जिस व्यक्ति की है वो हिंदू संगठनों का करीबी है। उस मामले में भी अब तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी ऑस्ट्रेलिया यात्रा के दौरान मंदिरों की सुरक्षा का मुद्दा प्रधानमंत्री AnthonyAlbanese के मुलाकात के दौरान उठाया था। उसके बाद उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा था कि एल्बनीज ने उन्हें भरोसा दिलाया है कि हिंदू मंदिरों की सुरक्षा की जाएगी।
यानी कि दोस्तों हाल फिलहाल में जो सिडनी में मंदिरों पर हमला हुआ था उसके बाद में रिपोर्ट जो सामने आई थी, जांच हुई थी, उसमें दिखाया गया था कि जिस गाड़ी को उस हमले के दौरान पता पकड़ा गया उसमें हरियाणा लिखा हुआ था, यानी कि ऑस्ट्रेलिया पुलिस को संदेह था कि उसके पीछे कहीं ना कहीं खुद हिंदुवादी संगठनों का हाथ है। हालांकि प्रधानमंत्री मोदी ने जब ऑस्ट्रेलिया की यात्रा की तो वहाँ पर जो प्रधानमंत्री ऑस्ट्रेलिया के एल्बनीजी, उनके सामने ये बात रखी और कहा कि जो हिंदू समुदाय है, हिंदू की जो मंदिर है, उनकी सुरक्षा जो है मुहैया कराना आपका हाथ है। इसके लिए उसमें आश्वासन भी दिया गया था कि हाँ मंदिरों की सुरक्षा की जाएगी। लेकिन अब जो रिपोर्ट सामने आई इसमें दिखाया गया है कि किस तरीके से वहाँ पर जो तमाम गतिविधियाँ होती रही, तमाम चीज़ें सामने आई, उसके पीछे कहीं ना कहीं हिंदुवादी संगठनों का हाथ है, जो कि दिखा रहा है कि जिस तरह से भारत में हिंदुवादी संगठन RSS और जो भगवाधारी है वो उत्पात फैलाते नजर आते हैं, वही काम अब ऑस्ट्रेलिया और कनाडा में भी सरे किया जा रहा है। साथ ही ब्रिटेन में भी इस तरह की गतिविधियों को देखा गया है। पुलिस से सूचना के अधिकार के तहत सूचना हासिल करने वाले ब्रिस्बेन के बीएस गोराया कहते हैं कि इन आरोपों के काफ़ी गंभीर नतीजे हो सकते हैं। वो कहते हैं इसका अर्थ है कि कुछ पक्ष यानी कि भारतीय जासूसी एजेंसियां चाहते हैं कि पुलिस सिखों की राजनीतिक रैलियों को कानून व्यवस्था के मामले की तरह देखे और उन्हें होने न दे। मार्च में यह हमला होने के बाद हिंदू संगठनों में खालिस्तानी समर्थकों पर आरोप लगाए थे। उसके बाद SOCIAL MEDIA पर सिखों और सिख व्यापारियों के खिलाफ भद्दी टिप्पणियां की गई और व्यापारियों का बहिष्कार करने का आह्वान भी कहीं ना कहीं किया गया था। यानी कि कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया पुलिस का ये कहना है कि जो सिख खालिस्तानी है उनको कहीं ना कहीं उनके खिलाफ हमेशा जाने के लिए, उनको संदेह की नज़र से देखने के लिए, उन पर उनकी जो गतिविधियाँ होती हैं उनको ना करने के लिए कहीं ना कहीं हिंदुवादी संगठन इस चीज़ का सहारा ले रहा है, क्योंकि जिस तरीके से खालिस्तानी का हमेशा से विरोध होता रहा है वो आप सबने देखा है। दस्तावेजों में पुलिस की जांच अधिकारी ने अपने उच्च अधिकारियों को बताया कि उसने जासूसों को संदेह है कि ब्रिस्बेन के मंदिर पर हिंदुओं ने खुद ग्राफिटी लिख दी ताकि सिख फॉर जस्टिस नामक खालिस्तान समर्थक संगठन की गतिविधियों की ओर ध्यान खींचा जा सके। यानी कि जिस तरीके से दिखाया जा रहा है तो आप यहाँ पे समझिए कि पुलिस को, ऑस्ट्रेलिया पुलिस को संदेह है कि हिंदूवादी संगठन जानकर ये खुद हरकतें कर रहे हैं ताकि खालिस्तानी जो संगठन है उसके ऊपर संदेह की नज़र बनाई जा सके और सारा इल्ज़ाम खालिस्तानी संगठन के ऊपर लगाया जा सके कि यही इन सब गतिविधियों को अंजाम दे रहे हैं। ये सवाल है अपने आप में बहुत बड़ा। रिपोर्ट के एक पेज पर जांच अधिकारी ने लिखा है, इंटेलिजेंस अफसरों का ये भी मानना है कि हो सकता है ये ग्राफिटी हिंदुओं ने खुद ही बना दी हो ताकि पुलिस का ध्यान एफएफजे की ओर खींचा जा सके। सिख फॉर जस्टिस एक खालिस्तान समर्थक संगठन है जिस पर भारत सरकार ने प्रतिबंध लगा रखा है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सक्रिय संगठन ने ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका और ब्रिटेन में खालिस्तानी जनमत संग्रह कराया था, जिस पर भारत बड़े कड़ी आपत्ति भी जताई थी। यानी कि सिख फॉर जस्टिस जो खालिस्तानी का एक संगठन है उसने जनमत संग्रह करवाया है अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा में। तो इस तरह से भारत हमेशा खालिस्तानी संगठन का विरोध करता है और उस पर आपत्ति भी जताता रहा है। लेकिन जो वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में गतिविधियाँ सामने आई हैं उस पर अब पुलिस को ये शक हो चुका है कि कहीं ना कहीं हिंदुवादी संगठन इसका खुद फायदा उठा रहे हैं और ताकि जो सिख फॉर जस्टिस संगठन है खालिस्तानियों का, उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा सके, उनके ऊपर आरोप लगाया जा सके कि उनकी तरफ से गतिविधियाँ की जा रही है, क्योंकि हमेशा भारत जो है खालिस्तानी जो संगठन है उसका हमेशा से विरोध करता है और उसके ऊपर आपत्ति भी जताती है। दोस्तों, आपको बता दें कि पिछले कुछ समय से ऑस्ट्रेलिया में कई बार ऐसी घटनाएं सामने आ चुकी जो दिखाती है कि वहाँ के मंदिरों पर, वहाँ की जो समुदाय है, हिंदू समुदाय है, उनके ऊपर इस तरह की गतिविधियां होती रही और जो वहाँ के मंदिर हैं उन पर ना तमाम तमाम तरह की जो एक गतिविधियां होती रही, भारत विरोधी नारे लगाए गए हैं, वहाँ पर लिखे गए हैं, उसमें कुछ कुछ लिखा हुआ दिखाई देता है जो कि जिसमें दिखाया गया है, हमेशा भारत ने इस बात को आपत्ति की है कि कहीं ना कहीं खालिस्तानी समर्थकों का इसके ऊपर हाथ है, क्योंकि बड़ी संख्या में कनाडा, अमेरिका, ब्रिटेन में जो है खालिस्तानी समर्थक, खालिस्तानी संगठन का एक बड़ा एक वो देखा जाता है जहाँ पर दबदबा है वहाँ पर उनका। तो इसको लेकर भी भारत हमेशा से आपत्ति जताता रहा है, जिसको लेकर अब एक आरटीआई के तहत इस पूरे मामले की जांच की गई। जांच के बाद जो घट जो सूचना मिली है, जो जानकारी सामने आई, वो जानकारी यही है कि उसमें दिखाया गया है कि भारत विरोधी खालिस्तान के समर्थक में नारे लिखने में हिंदू समुदाय के ही किसी व्यक्ति का हाथ हो सकता है, इस तरह से कहा जा रहा है। ब्रिस्बेन के रहने वाले बी एस गोरिया ने सूचना के अधिकार के तहत क्वींसलैंड पुलिस से दस्तावेज हासिल किए। मीडिया में भेजे गए इन दस्तावेज में पुलिस ने कई ऐसी सनसनीखेज बातें कही हैं जो इस बात की ओर इशारा करती हैं कि ब्रिस्बेन में मंदिर पर मार्च में हुए हमले हिंदू समुदाय के हाथ से हो सकते हैं। यानी कि जो एक रिपोर्ट जारी की गई मीडिया को, उसमें दिखाया गया है कि पूरा का पूरा शक संदेह है कि कहीं ना कहीं जो मार्च में ऑस्ट्रेलिया के मंदिरों पर तमाम जो हमले हुए उसमें कहीं ना कहीं भारतीय संगठन, हिंदूवादी संगठन का ही हाथ है, जिसमें कि उनको आ, साफ तौर पर रखा गया है। तो अब आप देख लीजिए जिस तरीके से कनाडा भारत के रिश्तों में तल्खी चल रही है, एक के बाद एक वहाँ पर रिश्तों में गिरावट आ रही है। उसके बाद फिर हमने लंदन में ऐसी चीज़ें देखी जहाँ पर गणेश चतुर्थी के दौरान इस तरह से यात्रा की जुलूस निकाला गया और जुलूस में किस तरह से हाथापाई भी हुई वो भी हमने देखी तस्वीरें। उसके बाद कनाडा को में RSS को भी बैन करने की मांग की गई। अब ऑस्ट्रेलिया से ऐसी घटनाएं सामने आई है जहाँ पर ये दिखाता है कि वहाँ पर भी RSS की मांग अब हो सकती है। तो इस पूरे मुद्दे पर आपको क्या लगता है, क्या सोचते हैं आप, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे ही तमाम वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ दी कंटाप पर।